Chapter six Paridhi's innocence heart. अब तक आपने देखा कि परी ने जिस बच्ची की जान बचाई थी, वो कोई और नहीं बल्कि रियांश की चार साल की बेटी परी थी। परिधि और परी के बीच काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग हो चुकी थी और ये चीज़ मैरी आंटी, केविन और रियांश भी नोटिस करता है। लेकिन ना वो परिधि से मिला था और ना ही उसने उसका चेहरा देखा था। लेकिन अपनी बेटी की खुशी के लिए वो परिधि को अपने घर ले जाने का डिसाइड करता है। अब आगे रियांश ने जब परी को अपने साथ घर चलने को कहा तो उसने मना कर दिया, क्योंकि उसे परिधि के साथ रहना था, जो रियांश समझ जाता है और वो उसे मैरी आंटी के पास छोड़कर केविन के साथ बाहर चला जाता है। रियांश अपनी कार में बैठ गया और उसके बाद केविन भी कार में आकर बैठ गया। रियांश बिना किसी एक्सप्रेशन के बोला, उस लड़की को जॉब ऑफर करो कि अब से वो मेरी बेटी परी की नैनी बनकर हमारे साथ हमारे मेंशन में रहेगी, उसकी देखभाल करने के लिए। केविन थोड़ा झिझकते हुए बोला, बट सर, अगर वो नहीं मानी तो? आई I mean mean, वो हमें जानती ही कितना है और ऊपर से वो इस शहर में भी नहीं है, वो तो यहाँ किसी को नहीं जानती, तो ऐसे में क्या वो किसी अजनबी पर भरोसा करेगी? मुझे वो सब नहीं पता, वो तुम्हारी प्रॉब्लम है। मुझे आज वो लड़की किसी भी हाल में किसी भी कीमत पर कपूर मेंशन में चाहिए। उससे बात करो, उसे मनाओ, जितने पैसे बोले उससे डबल ऑफर करो और अगर ज़रूरत पड़े तो डराओ, धमकाओ, जो करना पड़े वो करो, लेकिन उसे कपूर मेंशन में लेकर आओ। आपसे वो लड़की मेरी बच्ची का ध्यान रखेगी। It's that clear? Riyansh ने केविन को अपनी ठंडी निगाह से देखते हुए धीरे से लेकिन अपनी कोल्ड वॉइस में केविन को ऑर्डर दे दिया, जिससे केविन डरते हुए यस बॉस बोलकर कार से बाहर निकल गया और रियांश ने ड्राइवर को कार कपूर मेंशन ले जाने को कहा दिया। वहीं केविन परिधि से बात करने उसके वार्ड में चला गया। अब आप कैसा फील कर रही है? केविन ने परिधि के बेड के पास रखी चेयर पर बैठते हुए उससे पूछा, जिस पर परिधि एक प्यारी सी स्माइल करते बोली, मैं अब ठीक हूँ। परिधि की वो स्माइल इतनी प्यारी थी और ऊपर से उसका बिना मेकअप किया हुआ खूबसूरत चेहरा और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। केविन तो उसकी खूबसूरती में ही खो गया, लेकिन अचानक उसके दिमाग में उसके बॉस के शब्द गूंजने लगे और वो अपने खूबसूरत सपनों की दुनिया से बाहर आ गया। अगर आपको कोई परेशानी ना हो तो क्या हम दो मिनट बात कर सकते हैं? केविन ने बड़ी सावधानी से परिधि से पूछा, जिस पर परिधि फिर एक प्यारी सी स्माइल करके बोली, भला मुझे क्या परेशानी हो सकती है, आपको जो बोलना हो वो आप बेझिझक होकर बोलिए। परिधि की बात सुनकर केविन ने एक राहत की सांस ली, उसे परिधि का नेचर काफ़ी पसंद आया। आप परी से तो मिल ही चुकी हैं और आपको ये भी पता होगा कि उसकी मोम नहीं है और न ही वो बोल सकती है, और यही वजह है कि वो ज़्यादा किसी से घुलती मिलती नहीं है, ना हंसती खेलती है और ना वो किसी को अपने पास आने देती है। लेकिन जब से वो आपसे मिली है तब से उसके चेहरे की वो चमक, वो स्माइल कम होने का नाम ही नहीं ले रही।
और ये देखकर हम सब की हैरानी और खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं है। और इसीलिए मेरे बॉस यानी कि परी के डेड चाहते हैं कि आप उनके घर में परी की नैनी बनकर उसकी देखभाल करें, क्योंकि वो आपके साथ ज़्यादा खुश रहती हैं। जबकि उसके लिए जब भी बॉस ने अपने घर में नैनी को रखा उसकी केयर करने के लिए, तो वो या तो गुस्सा हो जाती या तो अपना खुराफाती दिमाग यूज़ करके उन्हें इतना परेशान करती कि वो खुद ही अपनी जॉब छोड़कर भाग जाती। लेकिन आपके साथ जब वो होती है तो ऐसा लगता है जैसे कि आपका और उसका दिल का कनेक्शन हो। तो क्या आप इस जॉब को एक्सेप्ट करेगी? केविन जितने अच्छे से बात करके परिधि को समझा सकता था, उसे कन्विंस कर सकता था, उसने वो किया। और जब परिधि कुछ बोलने वाली थी कि वो फिर उसे कन्विंस करने के इरादे से बोला, आप इस जॉब के लिए जो भी अमाउंट पे करने को कहेगी उससे चार गुना ज़्यादा पैसे हमारे बॉस आपको देने के लिए तैयार है। बस आपको हमारे साथ कपूर मेंशन में आकर रहना होगा और परी की देखभाल करने होगी। उसके सुबह से उठने से लेकर उसके रात के सोने तक आपको उसकी हर एक ज़रूरत की चीज़ों का ध्यान रखना होगा। केविन ने इतना लंबा चौड़ा भाषण देकर परिधि को समझाया, उसे कन्विंस करने की पूरी कोशिश की और अब वो परिधि के जवाब का इंतजार कर रहा था और मन ही मन में प्रे करने लगा कि परिधि उसके ऑफर के लिए बस हाँ कैसे, ताकि उसकी जान छूटे, वरना उसका बॉस उसे आज ही यमराज के दर्शन करवा कर ही मानेगा। केविन की सारी बातें सुनने के बाद परिधि को उसकी बातें सही लगी, क्योंकि वो ना तो इस धरती लोक के बारे और ना ही यहाँ के लोगों के बारे में ज़्यादा कुछ जानती थी, तो वो उसके ऑफर को मानने में ही अपनी भलाई समझती है। लेकिन उसे पैसे और अमाउंट के बारे में कंफ्यूजन हो रही थी। तो परिधि केविन से पूछते हुए बोली, मुझे आपकी सारी बातें अच्छे से समझ आ गई और मैं ये काम करने के लिए भी तैयार हूँ, लेकिन ये पैसे किसे कहते हैं? केविन परिधि की बात सुनकर एक पल के लिए खुश हो गया, लेकिन अगले ही पल उसकी वो स्माइल तो जैसे गायब ही हो गई जब उसने परिधि का सवाल सुना। केविन परिधि के सवाल का जवाब देने के बजाय उल्टा थोड़ा चौंकते हुए उससे ही सवाल पूछते हुए बोला, क्या मतलब क्या आपको पैसे किसे कहते हैं ये पता नहीं है? नहीं, परिधि ने अपना सर ना में हिलाते हुए बड़ी मासूमियत से कहा, जिस पर केविन अपनी आंखें हैरानी से बड़ी बड़ी करके इस दुनिया के आठवें अजूबे परिधि को देख रहा था। वो अपने मन में बोला, मुझे आज तक लगता था कि मेरा डेविल बॉस ही इस दुनिया का आठवां अजूबा है, जो आज तक किसी के भी समझ में नहीं आया, लेकिन अब जाके मुझे समझ आ रहा है कि इस दुनिया में मेरे डेविल बॉस के अलावा भी कोई और उनसे भी बड़ा अजूबा हो सकता है। कहीं इसके सर पर चोट लगने की वजह से इसकी याददाश्त तो नहीं चली गई, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? अगर इसकी याददाश्त चली गई होती तो उसे अपना नाम कैसे याद होता? खैर जो भी हो, लेकिन मुझे आज किसी भी हाल में परिधि को कपूर मेंशन लेकर जाना होगा।
वरना वो डेविल मुझे नहीं छोड़ेगा। चल बेटा लग जा काम पर। केविन ने लाचारी में अपना सर हिला दिया और अपने वॉलेट में से पैसे निकालकर उसे दिखाने लगा और साथ ही साथ पैसे को कैसे यूज़ किया जाता है वो भी अच्छे से समझाया। परिधि ने उसकी सारी बातें बड़े गौर से सुनी, लेकिन उसके पैसों को देखने का नजरिया केविन से अलग था। उसके हिसाब से ये टू थाउजेंड हजार की नोटें या फाइव हंड्रेड की नोट रंग कागज़ के टुकड़े थे, जिससे वो जो चाहे वो बाहर से खरीद सकती थी, घूम फिर सकती है। केविन ने परिधि के डिस्चार्ज की सारी फॉर्मेलिटीज कंप्लीट कर दी और वो लोग परिधि को पार्किंग एरिया में लाए जहां उनकी कारें पड़ी हुई थी। परिधि को आराम से कार में बैठा देने के बाद मैरी आंटी परी को लेकर उसके पास बैठ गई और केविन जाकर ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। उनकी कार के आगे और पीछे दो दो कार थी जिनमें बॉडीगार्ड्स थे। परिधि की नज़र अचानक कार की विंडो के बाहर गई, जहां एक बेंच पर एक लड़का और लड़की एक दूसरे को पागलों की तरह किस किए जा रहे थे। देखने में वो कोई कॉलेज स्टूडेंट लग रहे थे। परिधि उन्हें कंफ्यूज और हैरानी से देख रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये लोग कर क्या रहे हैं। इसीलिए वो मैरी आंटी को देखते हुए उनसे बोली, आंटी ये लड़का और लड़की क्या कर रहे हैं? परिधि ने हॉस्पिटल के बाहर बेंच की तरफ इशारा करते हुए पूछा। मैरी आंटी ने उस ओर देखा और वही जहां केविन जस्ट कार को स्टार्ट करने ही वाला था कि परिधि की बात सुन वो भी उस ओर देखने लगा। वहां एक लड़का और लड़की एक दूसरे को किस कर रहे थे। ये देख आंटी परिधि को हैरानी से देखने लगी। आज के जमाने में तो बच्चों तक को भी किसका मतलब पता होता है, और ऐसे में परिधि उनसे ये पूछ रही है कि ये दोनों क्या कर रहे हैं। ऐसा लग रहा है जैसे कि परिधि अभी अभी इस दुनिया में पैदा हुई हो। मैरी आंटी ने जब परिधि के सवाल का कोई जवाब नहीं दिया तो क्यूरियस परिधि फिर पूछते हुए बोली, आंटी बताइए ना कि ये दोनों क्या कर रहे हैं। मैरी आंटी अपने सेस में वापस आईं और थोड़ा हिचकिचाते हुए बोली, वो ये ये दोनों एक दूसरे को किस कर रहे हैं। ये किस क्या होती है? परिधि ने फिर क्यूरियस होकर पूछा, जिस पर केविन का मन कर रहा था कि वो अपना सर जाकर दीवार पर मार दे। वहीं मैरी आंटी को समझ नहीं आ रहा था कि अब वो परिधि को कैसे समझाए, लेकिन परिधि की बातें सुनकर मैरी आंटी और केविन को इतना तो समझ सा गया था कि वो बहुत इनोसेंट है, जिसने आज तक बाहरी दुनिया देखी ही नहीं है, और इसी चीज़ का फ़ायदा कोई भी बहुत आसानी से उठा सकता है। परिधि का इतना इनोसेंस होना उसके लिए ही खतरा साबित हो सकता है। इसीलिए मैरी आंटी उसे एक लड़के और लड़की के बीच के रिलेशन के बारे में अच्छे से बताना और समझाने का डिसाइड करती हैं। मैरी आंटी केविन को इशारा करती हैं। केविन तुरंत उनका इशारा समझ जाता है और अपने कान में एयरफोन लगाकर अपने फ़ोन से गाने प्ले करता है।
और कर स्टार्ट कर देता है। मैरी आंटी एक नज़र परी को देखती है, जो उनकी गोद में आराम से सो रही थी। फिर उन्होंने परिधि को देखते हुए उसे समझाया कि जब एक लड़का और लड़की एक दूसरे से प्यार करते हैं और एक दूसरे के करीब आते हुए फिजिकल कांटेक्ट में आते हैं तो क्या होता है। वो सारी बातें मैरी आंटी परिधि को जितना हो सके उतना डिटेल में समझ रही थी और परिधि उनकी बातों को बड़े ध्यान से सुन और समझ रही थी। परिधि ने मैरी आंटी की सारी बातें सुनी और उसने उसमें अपने दिमाग का यूज़ करके कुल मिलाकर ये सीखा कि अगर कोई लड़का किसी लड़की के साथ किसी भी तरीके से फिजिकल होता है तो वो लड़की प्रेग्नेंट हो जाती है। Tongue out tongue out tongue out. Chapter seven Paridhi came in Kapoor mansion. Heart. अब तक आपने देखा कि केवन परिधि को जॉब ऑफर करता है कि उसे परी की नैनी बनकर उसका ख्याल रखना है, जिस पर परिधि इस जॉब को एक्सेप्ट कर लेती है, क्योंकि फिलहाल उसके पास रहने का कोई ठिकाना नहीं था। वो लोग परिधि को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज करवाकर कपूर मेंशन के लिए निकल जाते हैं। अब आगे कपूर मेंशन। एक साथ पांच कारें एक बड़े से लोहे के गेट से अंदर कपूर मेंशन में एंटर करती है। बीच में एक बड़ा सा फाउंटेन है, जिसकी दोनों तरफ से रास्ता होकर उस बड़े से छह मंजिला बंगलो जो किसी महल से कम नहीं लग रहा था, उसकी ओर जाता है। दोनों तरफ हरे भरे पेड़ पौधे हैं, एक बड़ा सा गार्डन जिसमें हर तरह के फूल के पौधे हैं, एक बड़ा सा झूला जिसमें चार से पांच लोग आराम से बैठ सकते हैं। घर के पीछे के हिस्से में एक बड़ा सा स्विमिंग पूल भी है। लगभग 10 से 12 मिनट तक कार ड्राइव करने के बाद केविन मेंशन के सामने कार को रोकता है और बाहर आ जाता है। मैरी आंटी परी को लेकर बाहर आती है तो केविन उनसे परी को अपनी गोद में लेकर अंदर चला जाता है। मैरी आंटी परिधि को बाहर आने का इशारा करती है, तब जाके परिधि कार से बाहर निकलती है। उसे काफ़ी अजीब भी लग रहा था और डर भी। आफ्टर ऑल वो अभी इन सबको जानती ही कितना थी, तो उसका इस तरह का रिएक्शन लाजमी था। और ये चीज़ मैरी आंटी भांप लेती है और प्यार से परिधि के सर पर हाथ रखते हुए बोली, बेटा तुम्हें डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, तुम अब से इसे अपना ही घर समझो। ठीक है अब चलो। मैरी आंटी परिधि का हाथ पकड़कर उसे अंदर ले जाती है। तभी स्टडी रूम में रियांश जो अपने ऑफिस का काम कर रहा था, उसका दिल फिर से जोरों से धड़कने लगता है। रियांश अपनी फाइल्स को छोड़ अपना हाथ अपने दिल पर रखता है और खुद से ही बड़बड़ाते हुए बोला, ये ये फिर से, ये फिर से क्यों इतनी जोरों से धड़क रहा है? हो क्या रहा है मुझे? क्यों मेरा दिल इतनी जोरों से धड़क रहा है जैसे अभी उछलकर बाहर आ जाएगा? रियांश अपनी चेयर से उठकर बड़ी सी विंडो के पास चला जाता है और उसे खोल देता है, जिससे ठंडी ठंडी हवाएं रूम के अंदर आ जाती है और हिस्से पर्दे भी हवा की वाक से उड़ने लगते हैं। रियांश अपनी आंखें बंद कर लेता है और उसे वो ठंडी हवाएं अपने चेहरे पर महसूस होती है, जिससे उसके चेहरे पर छोटी सी लेकिन स्माइल आ जाती है।
जिसके बारे में उसे खुद भी नहीं पता था। रियांश का दिल अब भी जोरों से धड़क रहा था, लेकिन उसके बावजूद भी उसे एक अलग ही सुकून एहसास हो रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे कि वो इन हवाओं में घुली हुई किसी की खुशबू को महसूस कर रहा हो। वहीं मैरी आंटी और परिधि के अंदर जाते ही सारे सर्वेंट अपना सर झुकाकर उनका स्वागत करते हैं। परिधि इन सब चीज़ों को बड़ी हैरानी से देख रही थी। रियांश का घर जितना बाहर से खूबसूरत है, उससे कहीं गुना ज़्यादा अंदर है। घर का मॉडर्न इंटीरियर तो देखते ही बन रहा था। यहाँ की आरी चीज़ें एक्सपेंसिव थी। परिधि को कुछ कुछ चीज़ें समझ आ रही थी और कुछ चीज़ें तो बाष्पी भवन बनकर उसके सर के ऊपर से ही जा रही थी। मैरी आंटी सबसे परिधि का इंट्रोडक्शन करवाती हैं। सारे सर्वेंट तो परिधि की खूबसूरती में ही खो जाते हैं, यहाँ तक कि वहाँ की फीमेल सर्वेंट्स भी इस बात को नहीं झूठला पा रही थी। वो भी परिधि को बस हैरानी से एक टक देखे जा रही थी। मैरी आंटी खुद परिधि को उसके कमरे तक छोड़ने जाती है, जो रियांश और परी के बीच वाला कमरा था। उसकी सारी ज़रूरतों की चीज़ें मैरी आंटी ने पहले ही उसके कमरे में अरेंज करवा दी थी। उसके कपड़े से लेकर मेकअप, ज्वेलरी सब कुछ और परिधि को रेस्ट करने का बोल वो वहाँ से चली जाती है। परिधि एक टक सीलिंग को देख रही थी। उसके रूम की सारी चीज़ें पिंक एंड वाइट थीम के अकॉर्डिंग थी। परिधि को अपनी माँ, अपना परिलोक, अपनी पारियाँ जो उसकी सहेली थी, वो सब याद आए रहे थे, लेकिन फिलहाल तो वो कुछ भी नहीं कर सकती थी। उसे यहाँ रहकर अपने सोलमेट को जो ढूंढना था। डिनर का टाइम हो चुका था। रियांश स्टडी रूम से निकलकर परी के कमरे में जाता है, जहाँ परी अपनी ड्राइंग बुक में कुछ ड्रॉ कर रही थी। रियांश परी के पास आते हुए बोला, मेरी डोल क्या ड्रॉ कर रही है? अपने पापा की आवाज़ सुनते ही परी अपनी ड्राइंग बुक को तकिए के नीचे छुपा लेती है और ये चीज़ रियांश नोटिस कर लेता है। रियांश परी के पास बैठकर प्यार से उससे बोला, पापा की प्रिंसेस पापा को नहीं दिखाएगी कि उन्होंने क्या ड्रॉ किया है। परी बड़ी मासूमियत से अपना सर ना में हिला देती है, जिस पर रियांश उसे कुछ नहीं कहता और उसे अपनी गोद में लेकर डाइनिंग हॉल में चला जाता है। मैरी आंटी ने पहले ही परिधि का खाना उसके कमरे में भिजवा दिया था। रियांश परी को अपनी गोद में लेकर चेयर पर बैठ गया और अपने हाथों से परी को खाना खिलाने लगा। परी भी बिना कोई नखरे दिखाए चुपचाप एक अच्छी बच्ची की तरह खाना खा रही थी। ये बात सबको पता थी कि परी या तो अपने हाथों से या तो फिर रियांश के हाथों से ही खाना खाती थी। उसे कोई और खाना खिलाए ये उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं था। इसीलिए उसके पापा के अलावा जब भी कोई उसे खाना खिलाने की कोशिश करता तो वो उसके नाक में दम कर देती थी और उसे वो इतना परेशान कर देती कि वो खुद ही अपने हाथ जोड़ देती। क्लोजिंग पैरेंथेसिस। केविन भी डाइनिंग टेबल पर आकर बैठ गया और उतने में क्रिश भी कपूर मेंशन आ जाता है। दरअसल केविन मेहरा और क्रिश शेखावत दोनों रियांश के बचपन के दोस्त हैं और वो दोनों भी दिखने में किसी हीरो से कम नहीं लगते थे।
जहाँ केविन की काली आंखें, जेल से सेट किए हुए काले बाल, हाथ में ब्रांडेड वॉच और गले में एक सिंपल सी बट ब्रांडेड गोल्डन चेन पहनी थी। और उसका ब्रांडेड ब्लैक सूट जो उसने अब निकाल दिया था और अब वो सिर्फ एक वाइट शर्ट और ब्लैक पेंट में था। और उसके शर्ट के तीन बटन खुले हुए थे और उसकी स्लीव्स फोल्ड की हुई थी। केविन का खुद का बिजनेस है, पर इसके बारे में बस कुछ ही गिने चुने लोगों को पता है कि मेहरा इंडस्ट्रीज का मालिक और कोई नहीं बल्कि केविन मेहरा है। लेकिन वो फिर भी रियांश के लिए उसका असिस्टेंट बनकर उसके साथ हमेशा रहता है, क्योंकि जितने रियांश ने दोस्त नहीं बनाए उतने तो उसने दुश्मन पाल रखे हैं। और केविन के पेरेंट्स की डेथ के बाद रियांश के पेरेंट्स और उसकी फैमिली ने कभी भी उसे अपने माँ बाप की कमी महसूस नहीं होने दी। और क्रिश के पापा रियांश के पापा के बचपन के दोस्त हैं और ये तीनों साथ में पले बढ़े हैं और एक दूसरे से सगे भाई से भी ज़्यादा प्यार करते हैं। वहीं क्रिश की ब्राउन आइज, जेल से सेट किए हुए काले बाल, एक हाथ में ब्रांडेड वॉच और दूसरे हाथ में गोल्डन की चेन और उसने black leather jacket with white T shirt and black jeans पहनी हुई थी। क्रिश एक एक्टर है और एक बिजनेसमैन भी, लेकिन साथ ही साथ वो एक प्ले बॉय भी है। लड़कियां तो जैसे उसके लिछे पागल है, पर उसने आज तक अपने पैसों का कभी गलत इस्तेमाल नहीं किया और ना ही उसने कभी किसी लड़की की मर्जी के बिना उसे छुआ है। वो प्ले बॉय जरूर है, लेकिन वो लड़कियों की इज्जत करना बखूबी जानता है और इसीलिए वो जब भी किसी लड़की के साथ रिलेशन में होता है तो वो ये बात पहले ही क्लियर कर देता है कि उसके लिए ये सिर्फ एक टाइम पास है। और ये जानने के बाद भी अगर कोई लड़की हाँ बोलती है तब ही वो इस रिलेशन में आगे बढ़ता है। और आज उसे जैसे ही पता चला कि परी का एक्सीडेंट हुआ था तो वो अपनी फिल्म की शूटिंग को अधूरा छोड़ यहाँ चला आया। क्लोजिंग पैरेंथेसिस। केविन और क्रिश के लिए भी परी उनकी बेटी की तरह ही थी, जिससे वो दोनों ही बहुत प्यार करते थे। क्रिश अंदर आकर सीधा डाइनिंग हॉल में चला जाता है और रियांश के पास जाकर परी को अपनी गोद में ले लेता है और परेशान होते हुए उसने परी से पूछा, परी आप कैसे हो बच्चा, आप ठीक तो हो ना, आपको कहीं चोट तो नहीं आई ना? परी स्माइल करते हुए अपना चेहरा ना में हिलाती है, जैसे कि वो उसके सवाल का जवाब दे रही हो, और फिर अपने छोटे छोटे हाथ से क्रिश के चेहरे पर फिराती है, जिसका मतलब था कि वो क्रिश को शांत करने की कोशिश कर रही थी। उसके ऐसे करते ही क्रिश शांत हो जाता है और परी को अपने गले से लगा देता है। Thank God कि आपको कुछ नहीं हुआ बच्चा, पर अब से आप और ज़्यादा केयरफुल रहोगे और ना ही बिना किसी को भी बताए ऐसे कहीं भी चले जाओगे। ओके, क्रिश परी के गाल पर हाथ रखकर उसे प्यार से समझाता है। परी भी अपने चाचू की बात मानकर सर हाँ में हिला देती है।
क्रिश रियांश और केविन से गले मिलता है और वो सब बैठकर डिनर करने लगते हैं। डिनर करने के बाद मैरी आंटी परी को उसके रूम में ले जाकर उसे सुला देती हैं। वहीं ये तीनों दोस्त कपूर मेंशन में बने बार काउंटर में चले जाते हैं और तीनों बैठकर ड्रिंक करने लगते हैं। वैसे परी का एक्सीडेंट हुआ कैसे और वो लड़की कौन थी जिसने हमारी बच्ची की जान बचाई? क्रिश ने क्यूरियस होते हुए केविन को देखकर उससे पूछा और अपनी ड्रिंक का एक शिप लिया। केविन उसे परी के एक्सीडेंट से लेकर परिधि के जॉब एक्सेप्ट करने के साथ यहाँ रहने तक की सारी बातें डिटेल में बता देता है, जिसे सुन क्रिश तो जैसे शॉक्ड ही हो गया था और वो हैरानी से रियांश को देख रहा था। उसके शॉक्ड होने की वजह परी और रियांश दोनों ही, दोनों बाप बेटी लगभग एक जैसे थे। दोनों को है अपने आसपास किसी स्ट्रेंजर्स का होना बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं था, स्पेशली लड़कियों का, और इसीलिए क्रिश को केविन की बातों पर भरोसा नहीं हो पा रहा था कि ये दोनों अड़ियल बाप बेटी किसी अनजान लड़की को अपने घर में परी की नैनी बनाकर रखने के लिए तैयार कैसे हो गए। केविन ने पहले ही रियांश को इन्फॉर्म कर दिया था कि परिधि इस जॉब के लिए मान गई है और उसे डिस्चार्ज मिलते ही वो उसे कपूर मेंशन ला रहा है, इसीलिए रियांश के चेहरे पर कोई खास रिएक्शन नहीं था, जिसे देख क्रिश समझ जाता है कि रियांश ने ये सिर्फ परी की खुशी के लिए किया है। और क्रिश तो क्या हर कोई जो रियांश के दिल के करीब था वो ये बात अच्छे से जानता था कि रियांश अपनी बेटी के लिए कुछ भी कर सकता है, किसी भी हद जा सकता है। क्रिश रियांश को छोड़ केविन की तरफ क्यूरियस होकर देखते हुए बोला, वैसे उस लड़की के बारे में कुछ तो बता कि वो कौन है, कहाँ से आई, कैसी दिखती है, मुझे उसके बारे में सब कुछ डिटेल में जानना है। तुझे भला उसके अंदर इतना इंटरेस्ट क्यों आ रहा है जो तू उसके बारे में सब कुछ जानना चाहता है? केविन ने पीना छोड़ क्रिश को अपनी शक भरी निगाहों से देखते हुए उससे पूछा, जिस पर क्रिश क्यूरियस होते हुए फिर से बोला, जिसे हमारी बच्ची इतना पसंद करती हो उसके बारे सब कुछ जानने में इंटरेस्ट क्यों नहीं होगा भला? अरे जिस बच्ची के लिए हमने ना जाने कितनी आया रखी, लेकिन वो किसी के भी साथ अटैच नहीं हुई, और ये लड़की जिसे वो सिर्फ एक बार ही मिली है और जिसे वो जानती तक नहीं है, फिर भी वो उसके साथ इतना घुल मिल गई कि रियांश को अपनी बच्ची की खुशी के लिए उस लड़की के बारे में बिना कोई इन्वेस्टिगेशन करवाए उसे अपने घर में रख लिया। केविन क्रिश की क्यूरियस समझ सकता था, इसीलिए वो उसे परिधि के बारे में सब कुछ बता देता है जितना परिधि ने उसे अपने बारे में बताया था। वो परिधि के लुक्स के बारे में भी डिटेल में बताता है। केविन परिधि के बारे में सोचते हुए क्रिश से बोला, सच बताऊं यार तो मैंने अपनी पूरी लाइफ में ना इतनी खूबसूरत लड़की कहीं नहीं देखी। ऐसा लगता है जैसे कि वो किसी और ही दुनिया से आई हो। उसका वो बिना मेकअप का खूबसूरत चेहरा और उस चेहरे पर उसकी वो मासूमियत और वो प्यारी सी स्माइल जिसे देख कोई भी घायल हो जाए। सच में यार, लेकिन उसकी बातें मुझे काफ़ी अजीब लगी। उससे बात करते वक्त ऐसा लग रहा था जैसे उसने ये दुनिया देखी ही ना हो, वो पहली बार ये सब देख रही हो।
हाँ, तो उसमें इतना अजीब फील करने वाली बात कौन सी है? हो सकता है शायद उसके पेरेंट्स ने उसे बाहर की दुनिया से अनजान रखा हो। ऐसे भी पेरेंट्स होते हैं इस दुनिया में जो अपने बच्चों को लेकर कुछ ज़्यादा ही पॉजिटिव होते हैं, जिस वजह से बच्चों को बाहर की दुनिया का कुछ अता पता ही नहीं होता, क्रिश ने केविन को समझाते हुए कहा। जिस पर केविन को भी क्रिश की बातों पर भरोसा हो जाता है कि शायद यही वजह होगी कि परिधि अभी भी किसी छोटी बच्ची की तरह बिहेव करती है। वहीं रियांश कब से इन दोनों नमूनों की बकवास सुन रहा था। उसकी आंखें भले ही उसके फ़ोन में गड़ी हुई थी, लेकिन उसके कान इन दोनों की बातें सुनने में लगे थे और उसे केविन की बातें सुनकर काफ़ी हैरानी होती है, क्योंकि आज से पहले कभी भी केविन ने किसी लड़की की खूबसूरती की तारीफ नहीं की थी और यहाँ तक कि वो तो किसी लड़की को सीधे मुंह देखता तक नहीं था। फिर उस लड़की में ऐसी क्या खास बात है जो हर कोई उसे इतना पसंद करता है, उसकी तारीफें करता है। अब तो रियांश को भी क्यूरियोसिटी हो रही थी परिधि से मिलने की। वो भी जानना चाहता था कि क्या वाकई में परिधि इतनी खूबसूरत है कि केविन तक उसकी तारीफ करने लगा। क्रिश और केविन तो पूरी दो बोतल खत्म कर चुके थे और पूरी तरह से नशे में चूर वहीं डेरा जमाकर सो चुके थे, लेकिन रियांश अब भी होश में था। उसने बस दो पैग ही पिए थे, because उसे ज़्यादा ड्रिंक करने की आदत नहीं थी। वो या तो ज़्यादा स्ट्रेस में या फिर जब वो बहुत गुस्से में होता है तभी ज़्यादा ड्रिंक, यहाँ तक कि स्मोक तक किया करता था। रियांश ने बारी बारी से उन दोनों को अपने कंधे पर उठाकर उन्हें उनके रूम में लेटा दिया और फिर वो अपनी बेटी को देखने उसके रूम में चला गया। ये रियांश का जैसे डेली रूटीन बन चुका था कि वो जब भी ऑफिस जाता या फिर सोने तो एक बार परी का चेहरा जरूर देखता ही था। रियांश जब परी के रूम में पहुंचा तब उसकी वो छोटी सी गुड़िया अपने डोरेमोन को हग किए हुए गहरी नींद में सो रही थी। उसे देखते ही रियांश के चेहरे पर एक प्यारी सी स्माइल आ गई और वो परी के माथे पर किस करके उसे अच्छे से ब्लैंकेट उड़ाकर रूम से बाहर निकल आया। रियांश अपने रूम में जा ही रहा था कि अचानक उसे किचन से कोच टूटने की आवाज़ आई। Chapter eight deeply passionate kiss. अब तक आपने देखा कि केविन और क्रिश दोनों ही रियांश के बचपन के दोस्त हैं और वो तीनों डिनर के बाद घर में बने बार काउंटर में जाकर ड्रिंक करते हैं और केविन और क्रिश टल्ली होकर वहीं दो जाते हैं। रियांश उन्हें उनके कमरे पहुंचा देता है और रियांश परी को देखने उसके कमरे में जाता है। अब आगे रियांश जब परी के रूम में पहुंचा तब उसकी वो छोटी सी गुड़िया अपने डोरेमोन को हग किए हुए गहरी नींद में सो रही थी। उसे देखते ही रियांश के चेहरे पर एक प्यारी सी स्माइल आ गई और वो परी के माथे पर किस करके उसे अच्छे से ब्लैंकेट उड़ाकर रूम से बाहर निकल आया। रियांश अपने कमरे की तरफ जा ही रहा था कि उसे किचन में से कुछ गिरने की आवाज़ सुनाई दी। ये आवाज़ ये आवाज़ कैसी थी? शायद किचन में से आई थी, लेकिन सारे सर्वेंट्स तो सर्वेंट क्वार्टर जा चुके हैं।
और मैरी आंटी भी अपने घर जा चुकी है। फिर इस वक्त किचन में कौन हो सकता है? और किसी चोर के आने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि यहाँ की सिक्योरिटी बहुत टाइट है। अगर किसी ने अंदर आने की हिम्मत भी की तो वो शख्स वहीं मारा जाएगा, रियांश ने अपने आप से ही बड़बड़ाते हुए कहा और अपने रूम में जाने के बजाय किचन की ओर बढ़ गया। रियांश जैसे जैसे किचन की तरफ बढ़ रहा था, वैसे वैसे उसकी दिल की धड़कनें और तेज होती जा रही थी। वो ऐसे ही चलते हुए अपने मन में बोला, ये ये हो क्या रहा मेरे साथ? फिर से मेरे दिल की धड़कनें इतनी क्यों बढ़ती जा रही है? और ये खुशबू ये खुशबू किस चीज़ की है जो मुझे अपनी तरफ खींच रही है? ऐसा लग रहा है जैसे मैं ना चाहते हुए भी अपने आप इस खुशबू की ओर खींचता चला जा रहा हूँ। रियांश जब किचन में पहुंचा तो हल्की डिम लाइट और चांद की मध्यम रोशनी में उसे किसी लड़की की परछाई नजर आई। वो उसकी तरफ पीठ किए हुए खड़ी थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये है कौन। रियांश धीरे कदमों से उसकी ओर बढ़ा और जाकर उसके पीछे खड़ा हो गया। उस लड़की ने पानी पिया और जैसे ही उसने पानी का ग्लास किचन स्लैब पर रखा उसे ऐसा लगा जैसे कि कोई उसके पीछे खड़ा हो। वो लड़की डर गई और जैसे तैसे हिम्मत जुटाकर वो डरते हुए पीछे की ओर पलटी तो उसके सामने रियांश का हैंडसम चेहरा था। फिर भी वो उसे देखकर डर गई और डर के मारे दो कदम पीछे हो गई, जिससे वो सीधे किचन के स्लेब से पूरी तरीके से सट गई। रियांश ने जैसे ही उसका चेहरा देखा तो उसके अपने मन में एक ही नाम को दोहराया, परिधि। ये परिधि ही थी जिसे एक नज़र में देखते ही रियांश पहचान गया था, क्योंकि केविन ने जितनी अच्छी तरह से परिधि के बारे में बताया था वो बिल्कुल वैसी ही नजर आ रही थी। काली गहरी आंखें जो अभी डरी सहमी सी लग रही थी, उसके काले घने घुंघराले बाल जो किचन की खिड़की से आ रही हवा से थोड़े बहुत उड़ रहे थे, और बिना मेकअप का उसका वो खूबसूरत चेहरा जिसके माथे पर वाइट पट्टी बंधी हुई थी, उसके वो सुर्ख गुलाबी होंठ जिस पर कोई लिपस्टिक लिपस्टिक नहीं थी, वो नेचुरली पिंक थे, जो रियांश देखते ही समझ गया था और उसके सुर्ख गुलाबी होंठों को देखकर उसका गला सूख रहा था। पता नहीं क्यों पर आज पहली बार किसी लड़की को देखकर रियांश उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा हो ऐसा उसे महसूस हो रहा था। उसने अपने आप को संभाला और अपनी वो ही कोल्ड और रूड एक्सप्रेशन में वापस आ गया और सख्त आवाज में लेकिन धीरे से परिधि से बोला, कौन हो तुम और यहाँ आधी रात में कर क्या रही हो? वैसे तो वो जानता था कि वो कौन है, लेकिन फिर भी वो उसके मुंह से जानना चाहता था। परिधि उसकी आवाज़ सुनकर डर गई और डरती भी क्यों नहीं, रियांश की आवाज़ इतनी डरावनी जो साउंड कर रही थी। ऐसे ही पूरी दुनिया पर रियांश के नाम का दबदबा थोड़ी ना था। उसकी तो सिर्फ आवाज़ ही काफ़ी थी किसी को भी अंदर तक डराने के लिए।
परिधि रियांश को देखते ही पहचान गई थी कि वो परी के पापा है, क्योंकि परी की आंखें भी हल्की ब्लू थी और उसके चेहरे के फीचर्स भी काफ़ी हद तक रियांश से मेल खाते थे। तो ऐसे में भला परिधि रियांश को कैसे ना पहचानती। हाँ, वो अभी भी किसी छोटी बच्ची की तरफ बिहेव करती है, लेकिन वो उतनी भी बेवकूफ़ नहीं थी कि वो रियांश और परी के बीच में क्या समानता है और वो क्यों है ये वो ना पहचान पाए। ये जानने के बावजूद भी कि ये परी के पापा है। परिधि की डर अब भी कम नहीं हुआ था। वो अपने आप को शांत करते हुए थोड़ा आगे आई और डरते हुए अपनी लड़खड़ाई आवाज में बोली, वो वो मैं मैं पर परिधि, मुझे यहाँ परी की देख देखभाल के लिए रखा गया है। परिधि की आवाज़ लड़खड़ाते हुए भी इतनी प्यारी सुनाई दे रही थी कि रियांश को पता भी नहीं चला कि इन परिधि ने अपना इंट्रोडक्शन दे दिया। वो तो उसे अभी भी बस एक टक निहारे जा रहा था, लेकिन उसका ध्यान तब टूटा जब उसके कानों में फिर से परिधि की मीठी आवाज़ सुनाई दी। परिधि अपनी बात आगे कंटिन्यू करते हुए बोली, वो मुझे प्यास लग रही थी और मेरे रूम में पानी नहीं था, तो मैं यहाँ बस पानी पीने आई थी। Flashback. Sparkling heart sparkling heart sparkling heart sparkling heart. माँ! परिधि अचानक चीखते हुए उठकर बैठ गई। उसके चेहरे पर पसीने की बूंदें नजर आ रही थी। उसका शरीर भी डर के बारे कांप रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे कि उसने कोई बुरा सपना देखा हो, जिसकी वजह से वो इतनी ज़्यादा घबरा गई कि उसकी आंखों से नींद तो जैसे हवा ही हो गई। परिधि ने जब अपने आप को किसी और कमरे में पाया तब जाके उसे धरती लोक पर आने से लेकर कपूर मेंशन तक की सारी बातें याद आने लगी। तब जाके उसे समझ में आया कि वो एक बुरा सपना देख रही थी। परिधि थोड़ा रिलैक्स तो हो गई, लेकिन उसका गला सूख रहा था। जब उसने पानी पीने के लिए साइड टेबल पर देखा तो वहां जग खाली पड़ा हुआ था। परिधि बेड पर से नीचे उतरी और रूम खोलकर बाहर निकल गई, लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसे पानी पीने कहाँ जाना, क्योंकि एक तो वो इस घर में नई आई थी और उसे इस घर के रास्ते भी पता नहीं थे। ऊपर से ये घर उसे किसी भूल भुलैया से कम नहीं लग रहा था। अब मैं क्या करूं, मुझे तो पता ही नहीं है कि कौन सा रास्ता कहाँ जाता है, तो ऐसे में मैं यहाँ किचन कहाँ से ढूंढूं? परिधि ने अपने आसपास देखते हुए अपने आप से कहा। और तभी परिधि को याद आया, अरे हाँ, मेरी जादुई शक्तियाँ भले ही कमजोर हो गई हो, लेकिन उसके बावजूद भी मैं थोड़ा बहुत तो मैजिक कर ही सकती हूँ ना, परिधि ने अपने आप से बड़बड़ाते हुए कहा और अपने हाथ से एक चुटकी बजाई, जिससे वो वहां के अंधेरे में अचानक गायब हो गई और सीधे किचन में पहुंच गई। Present time. Sparkling heart sparkling heart sparkling heart sparkling heart. Paridhi ने रियांश को बस इतना बताया जितना कि उसे जानना चाहिए था, क्योंकि वो अपनी शक्तियों के बारे किसी को भी कुछ नहीं बता सकती थी।
रियांश ने परिधि की बात सुनी और जैसे ही वो उसे कुछ कहने उसकी और एक कदम बढ़ा कि अचानक उसका पैर फिसल गया और वो सीधा परिधि के ऊपर ही गिर गया, जिससे परिधि की पीठ किचन स्लैब से टकराने ही वाली थी कि रियांश ने अपने एक हाथ से उसकी कमर को पकड़ लिया और उसे किचन स्लैब से टकराने से तो बचा लिया, लेकिन इस चक्कर में उन दोनों के होठ आपस में टकरा गए। इस अचानक हुई किस से उन दोनों की ही आंखें लगभग बाहर आने को थी। वो दोनों ही शौक थे इस सड़न किस से, और दोनों ही अपनी आंखें बड़ी बड़ी करके एक दूसरे को देखे जा रहे थे। लेकिन इन सब में परिधि ने जल्दी ही रिएक्ट किया और वो रियांश को अपने ऊपर से हटाने ही वाली थी कि पता नहीं अचानक रियांश को क्या सूझी कि वो अपनी आंखें बंद करके परिधि को किस करने लगा। ये देख परिधि की आंखें हैरानी से और चौड़ी हो गई। उसका दिमाग तो मानो सुन पड़ गया था। वो तो बस शॉक्ड होकर रियांश को ही देखे जा रही थी, जिसकी सॉफ्ट किस अब धीरे धीरे पैशनेट होती जा रही थी। वो तो किसी प्यासे की तरह परिधि के होठों का रस ऐसे पी रहा था जैसे बरसों के बाद पानी मिला हो। जैसे ही रियांश की किस और पैशनेट होने लगी, तब जाकर परिधि अपने सेस में वापस आई और वो डर गई, लेकिन उसने अपने आप को संभाला और अपनी पूरी ताकत लगाते हुए अपने दोनों हाथों से रियांश को मारने और धक्का देने लगी। लेकिन इसका कोई फायदा नहीं था। रियांश के भला लोहे जैसे सीने पर उसके छोटे छोटे हाथों से मारने और धक्का देने से क्या ही हो जाना था। उल्टा परिधि का ही हाथ दुखने लगा, लेकिन रियांश तो एक इंच तक नहीं हिला। वो परिधि को डीप किस करते हुए उसके होठों को स्मूच कर रहा था। उसे देखकर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि वो परिधि को छोड़ने के मूड में है। रियांश की किस डीप एंड पैशनेट होती जा रही थी। वो अपने एक हाथ को परिधि की पूरी पीठ पर चला रहा था और अपने दूसरे हाथ से उसने परिधि के बोलों को पीछे से पकड़ा हुआ था ताकि परिधि उससे दूर ना जा सके। परिधि चाह कर भी रियांश से अपने आप को नहीं छुड़वा पा रही थी। अब तो जैसे उसमें ताकत ही नहीं बची थी। लेकिन इस दौरान उसने ध्यान ही नहीं दिया कि उसके हाथ में वो पहने हुए ब्रेसलेट में लगे पांच स्टार्स में से बीच वाला छोटा स्टार यानी रहस्य तारे का कलर चेंज हो चुका था। अब वो वाइट से रेड हो चुका था। लेकिन ना ही परिधि और ना ही रियांश ने ये बात नोटिस की। जहां रियांश परिधि के होठों को चूमने में बिजी था, तो वही परिधि उसे रोकने की नाकाम कोशिश कर रही थी। लगभग 20 मिनट तक इनकी ये डीपली पैशनेट किस चलती रही, लेकिन अब परिधि इसे और बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। उसे सांस लेने में दिक्कत होने लगी थी। और जब ये चीज़ रियांश ने नोटिस की तब उसने अपनी आंखें खोली और उसके सामने परिधि का वो चेहरा नजर आया जो पूरे तरीके से लाल हो चुका था और उसकी आंखें भी भारी हो रही थी। ऐसा लग रहा था कि अगर अभी रियांश ने उसे नहीं छोड़ा तो वो अगले पल ही बेहोश हो जाएगी। ये देखते ही रियांश ने ना चाहते हुए भी परिधि के होठों को रिलीज कर दिया, लेकिन उसे उसकी कमर से थामे रखा ताकि वो गिर ना जाए। जैसे ही रियांश ने उसके होठों को रिलीज किया, वैसे ही परिधि जोर जोर से खांसते हुए अपनी बेकाबू हुई सांसों को नियंत्रण करने की कोशिश करने लगी।
रियांश तो परिधि के चेहरे में ही खो गया था। उसे पता नहीं क्या हो गया था कि वो इतना ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल हो गया। परिधि जब नॉर्मल हुई तब उसने कुछ ऐसा कहा जिसे सुनते ही रियांश तो बस उसे शॉक्ड होकर देखता ही रह गया। चैप्टर नाइन अगर मी प्रेग्नेंट हो गई टू हार्ट। लगभग 20 मिनट तक रियांश और परिधि की ये डीपली पैशनेट किस चलती रही, लेकिन अब परिधि इसे और बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। उसे सांस लेने में दिक्कत होने लगी थी और जब ये चीज़ रियांश ने नोटिस की तब उसने अपनी आंखें खोली और उसके सामने परिधि का वो चेहरा नजर आया जो पूरे तरीके से लाल हो चुका था और उसकी आंखें भी भारी हो रही थी। ऐसा लग रहा था कि अगर अभी रियांश ने उसे नहीं छोड़ा तो वो अगले पल ही बेहोश हो जाएगी। ये देखते ही रियांश ने ना चाहते हुए भी परिधि के होठों को रिलीज कर दिया, लेकिन उसे उसकी कमर से थामे रखा ताकि वो गिर ना जाए। जैसे ही रियांश ने उसके होठों को रिलीज किया, वैसे ही परिधि जोर जोर से खांसते हुए अपनी बेकाबू हुई सांसों को नियंत्रण करने की कोशिश करने लगी। रियांश तो परिधि के चेहरे में ही खो गया था। उसे पता नहीं क्या हो गया था कि वो इतना ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल हो गया। वो खुद भी अपनी इस हरकत से हैरान था कि क्यों वो अपने आप पर कंट्रोल नहीं कर पाया और किसी लड़की को बिना उसकी मर्जी पूछे उसे फॉर्सफुली किस करने लगा। रियांश के दिमाग में यही सब चल रहा था। वहीं जब परिधि नॉर्मल हुई तो उसने अपने सामने खड़े उस राक्षस को देखा जिसकी हाइट लगभग सिक्स फीट से भी ज़्यादा की थी और वो उसके सामने किसी चूहिया की तरह लग रही थी। रियांश को देखते ही परिधि को अभी जो उनके बीच हुआ वो याद आया तो वो फिर से डर गई कि कहीं रियांश उसे फिर से किस ना कर दे। इस डर की चक्कर में वो रियांश को अपने दोनों हाथों से पीछे की ओर धक्का दे देती है, जिसके लिए रियांश रेडी नहीं था क्योंकि वो तो अपनी ही सोच में डूबा था और इसलिए वो दो कदम पीछे चला जाता है। रियांश परिधि की इस हरकत को देखकर हैरान ही रह गया। फ्लश्ड और होता भी क्यों नहीं, बेचारे को आज तक किसी लड़की से ऐसा रिस्पॉन्स जो नहीं मिला था। टंग आउट। रियांश को अपने आप से दूर करते ही परिधि की आंखों में आंसू आ गए और कुछ ही सेकंड में वो जोर जोर से रोना लगी। परिधि को रोता देख रियांश के चेहरे पर हैरानी और कंफ्यूज दोनों के ही मिले जुले एक्सप्रेशन नजर आ रहे थे। उसे समझ नहीं आ रहा था कि परिधि आखिर रो क्यों रही है। उसने तो अभी तक उस पर ना गुस्सा किया और ना ही उसे डांटा, तो फिर उसे क्या हो गया है जो वो गंगा जमुना बहा रही है। परिधि फुट फुट कर रो रही थी और पता नहीं क्यों पर आज पहली बार अपनी बेटी के अलावा किसी और लड़की को इस तरह रोता देख रियांश के दिल में एक टीस सी उठ रही थी। उसे परिधि का इस तरह रोना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था।
ठीक वैसे ही जैसे वो परी का रोना बर्दाश्त नहीं कर पाता था। जब जब उसे खेलते वक्त चोट लग जाती और वो रोना शुरू कर देती थी, तब तब रियांश के दिल में दर्द होता था और ठीक वैसा ही कुछ उसे आज भी फील हो रहा था। परिधि को इस कदर रोते देखकर पर क्यों, ये बात उसके समझ के परे थी। रियांश परिधि को इस कदर रोते हुए नहीं देख पा रहा था, लेकिन उसे समझ भी नहीं आ रहा था कि वो परिधि को चुप कैसे कराए। अगर बात उसकी चार साल की बच्ची परी की होती तो उसे इतना सोचने की जरूरत नहीं पड़ती। वो अपनी बच्ची को ईजिली हैंडल कर लेता और उसे चुप खड़ा देता। लेकिन यहाँ बात उसकी चार साल की बच्ची की नहीं बल्कि किसी चौबीस से पच्चीस साल की लड़की की है, जो अभी उसके सामने गला फाड़ फाड़ कर रो रही है। रियांश को कुछ समझ नहीं आया तो उसने अपना एक हाथ परिधि की कमर में डालकर उसे अपनी तरफ खींचा और अपने दूसरे हाथ से उसका मुंह बंद कर दिया। रियांश परिधि को देखते हुए अपनी सख्त आवाज में बोला, चुप, एकदम चुप। अगर तुमने रोना बंद नहीं किया ना तो मैं तुम्हें फिर से किस कर लूंगा। फिर थोड़े शरारती अंदाज में आगे बोला, तुम चाहती हो क्या कि मैं तुम्हें फिर से? रियांश जानबूझकर बोलते बोलते रुक गया। परिधि रियांश की धमकी सुनते ही और ज्यादा डर गई और जोर जोर से अपना सिर ना में हिलाने लगी। रियांश ने उसका यही जवाब एक्सपेक्ट किया था, क्योंकि परिधि को देखते ही वो इतना तो समझ ही चुका था कि परिधि उन बाकी लड़कियों की तरह बिल्कुल भी नहीं है जो उसके पैसे या उसके लुक्स के पीछे पागल हो। Because अगर परिधि के जगह उसने किसी और लड़की को किस किया होता तो वो लड़की भी उसे अच्छे से रिस्पॉन्स देती, लेकिन परिधि तो उल्टा उसे अपने आप से दूर करने की कोशिश कर रही थी। यहाँ तक कि उसने तो उसे धक्का तक देने की हिम्मत कर दी, जो चीज़ आज तक किसी में भी करने की हिम्मत नहीं हुई थी वो आज परिधि में कर दी थी। लेकिन फिर भी रियांश को उस पर बिल्कुल गुस्सा नहीं आया और न ही परिधि के आसपास होने से उसे कोई चीड़ मच रही थी। उल्टा उसे तो परिधि को और परेशान करने का मन कर रहा था, लेकिन फिलहाल उसने अपने मन ये सारे ख्याल झटक दिए, क्योंकि अभी उसे परिधि के रोने की वजह जाननी थी। रियांश ने अपना हाथ परिधि के मुंह से हटा दिया और उसकी कमर भी छोड़ दी। परिधि सिसकते हुए अपने आंसू पोंछने लगी। इस वक्त परिधि के चेहरे से लेकर उसके होंठ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहे थे, जिन्हें देख रियांश का गला सूखने लगा था। लेकिन वो अपने इमोशंस को कंट्रोल करते हुए थोड़ी सख्त आवाज़ में बोला, अब बताओ कि ये गला फाड़ फाड़ कर क्यों रो रही थी? बोलते हुए रियांश ने एक ग्लास में पानी भरा। परिधि की देखकर ही पता नहीं क्यों पर उसका गला सूख रहा था। परिधि रियांश को घूरकर देखते हुए पपीसा फेस बनाकर उससे शिकायत करते हुए बोली, आप बहुत गंदे हो, आपने मुझे किस किया। बोलते हुए फिर से उसका गला भर आया।
रियांश रिलैक्स वे में पानी के ग्लास को उठाते हुए बोला, हाँ तो इसने कौन सी बड़ी बात है जो तुम इतना रो रही थी? बोलते हुए उसने पानी के ग्लास को अपने होंठों से लगाकर पीने लगा। तभी परिधि अपनी नम आंखों से रियांश को देखते हुए बोली, अगर मैं इस किसकी वजह से प्रेग्नेंट हो गई तो? परिधि की बात सुनते ही रियांश जो रिलैक्स वे में पानी पी रहा था, वो सारा का सारा पानी उसके मुंह से बाहर ही निकल गया और वो थोड़ा खांसते हुए शॉक्ड होकर परिधि को ऐसे देखने लगा जैसे वो कोई एलियन हो। Because normal इंसान तो ऐसी बातें करने से रहे। व्हाट? क्या क्या कहा तुमने? किस करने से लड़कियां प्रेग्नेंट हो जाती हैं? रियांश ने अपनी एक आईब्रो ऊपर उठाते हुए परिधि से पूछा, जिस पर परिधि ने बड़ी मासूमियत से अपना सर हाँ में हिला दिया। रियांश ने ऊपर की ओर अपना चेहरा करते हुए अपनी आंखें बंद की और एक गहरी सांस लेकर अपने गुस्से को कंट्रोल करते हुए परिधि को देखकर अपने एक एक शब्द को चबाते हुए बोला, और आपको ये महान ज्ञान किस महान इंसान ने दिया है? जरा आप उनका नाम बताने का कष्ट करेगी। वो वो ना मेरी आंटी ने मुझे बताया था कि जब कोई लड़का और लड़की फिजिकली एक दूसरे के टच में आते हैं तब उसके कुछ दिनों बाद लड़की प्रेग्नेंट हो जाती है। बोलते हुए परिधि ने हॉस्पिटल के बाहर जो उसने उस लड़के और लड़की को किस करते हुए देखा था और उसके बाद उसने जब मैरी आंटी से पूछा कि वो क्या कर रहे हैं, तब मैरी आंटी ने उसे जो कुछ भी बताया या यूं कहे कि उसे जो कुछ भी समझाया वो सारा पुरान डिटेल में रियांश को सुना दिया, जिसे सुनने के बाद बेचारे रियांश का तो मन कर रहा था कि वो अपना सर जाके किसी दीवार पर मार दे। उसे परिधि की बातें सुनकर इतना तो समझ आ ही गया था कि मैरी आंटी ने परिधि को जो कुछ भी समझाया वो उसकी आने वाली लाइफ के लिए बेटर था, ताकि परिधि के भोलेपन का कोई फायदा ना उठा सके। लेकिन हमारी परिधि मैडम का तो कहने ही क्या, उसने अपने खुद के दिमाग के घोड़े दौड़ाकर मैरी आंटी की बातों का कुछ और ही मतलब निकाल दिया था। रियांश को इतना तो समझ में आ गया था कि उसे परिधि के साथ बहुत ही नरमी से पेश आना होगा, because परिधि भले ही उम्र में बड़ी हो चुकी थी, लेकिन उसका दिल और दिमाग अभी भी किसी मासूम से छोटे बच्चे की तरह था और उसे परिधि को बहुत ही पेशेंटली हैंडल करना होगा। रियांश धीरे से और शांति से परिधि को समझाते हुए बोला, देखो आंटी ने जो तुमसे कहा वो सच है, लेकिन तुम उनकी बातों को ठीक से समझ नहीं पाई। मतलब? परिधि ने कंफ्यूज होकर पूछा, जिस पर रियांश अपनी बात समझाते हुए बोला, मतलब ये कि जब कोई लड़का या लड़की एक दूसरे को टच करते हैं, गले मिलते हैं या किस करते हैं, उससे वो लड़की प्रेग्नेंट नहीं हो जाती। परिधि रियांश की बातें बड़े गौर से सुन रही थी और वो क्यूरियस होते हुए बोली, फिर लड़कियां प्रेग्नेंट कैसे होती है? थिंकिंग फेस। बेचारा रियांश, उसका तो चेहरा देखने लायक था। अब वो उसे बताता भी क्या कि लड़कियां कैसे प्रेग्नेंट होती है। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो परिधि के इस सवाल पर कैसे उसे जवाब दे।
थिंकिंग फेस। तभी रियांश को एक शरारत सूझती है और वो एक तिरछी मुस्कान परिधि को देता है, जिसे देख परिधि कुछ समझ पाती उससे पहले रियांश अपना एक हाथ उसकी कमर में डालकर उसे अपनी तरफ खींचता है, जिससे परिधि सीधे उसके सीने से जा टकराई और अपना चेहरा ऊपर की ओर करके अपनी डरी सहमी हुई नजरों से रियांश को देखने लगी। वहीं रियांश भी उसे एकटक देखते हुए उसके गाल पर आ रहे बालों को उसके कान के पीछे करते हुए उसके चेहरे के नज़दीक जाकर अपनी सडक्टिव वॉइस में बोला, ओह, तो तुम्हें ये जानना है कि लड़कियां प्रेग्नेंट कैसे होती है? तो ठीक है, मैं तुम्हें अब बोलकर नहीं बल्कि करके दिखाऊंगा, तब तुम्हें अपने आप ही पता चल जाएगा कि लड़कियां प्रेग्नेंट कैसे होती है। तो चलो मेरे बेडरूम में चलते हैं। रियांश की बातें सुनकर तो परिधि के रोंगटे खड़े हो गए थे। एक तो वैसे भी रियांश का उसके इतने करीब आना उसके दिल की धड़कनों को बढ़ा देता था और अब उसका ऐसे सडक्टिव वॉइस में ये सब बोलना, परिधि की तो मानो उसकी सांस उसके गले में ही अटक गई थी। वो तो रियांश के सामने सांस तक लेने की हिम्मत नहीं कर पा रही थी। उसे घुटन सी महसूस होने लगी थी, इसीलिए उसने ना आव देखा ना ताव और अपनी हिल्स से रियांश के पैर पर मार दी, जिससे रियांश की पकड़ उस पर से ढीली हो गई और वो अपना पैर देखने लगा। और इसी चीज़ का फायदा उठाते हुए परिधि ने अपने आप को रियांश की पकड़ से छुड़वाया और वहां से ऐसे भागी जैसे कि उसके पीछे कोई शेर पड़ा हो। परिधि को इस तरह भागता देखना चाहते हुए भी रियांश के चेहरे पर एक छोटी सी स्माइल आ गई। वैसे तो वो परिधि के साथ कुछ करने वाला नहीं था, बल्कि वो तो उसे थोड़ा बहुत डराना चाहता था, ताकि उसके मन में जो प्रेगनेंसी वाला सवाल उमड़ उमड़ कर बाहर आ रहा था वो उसे कुछ टाइम के लिए भूल जाए। रियांश के हाथ की उंगलियां अपने आप ही उसके होठों पर चली गई और उसे अपनी और परिधि के बीच हुई किस याद आ गई। उसका दिल फिर से कर रहा था कि वो परिधि के होठों का रस पिए और उसे बस पागलों की तरह किस करता रहे, लेकिन जैसे तैसे करके रियांश ने अपने आप को कंट्रोल कर लिया और अपने रूम में चला गया। वहीं परिधि अपने रूम में पहुंची और डोर अच्छे से लॉक करके दरवाजे से सटकर खड़ी हो गई और अपनी फुली हुई सांसों को नॉर्मल करने लगी। अब तक परिधि के ब्रेसलेट के बीच वाला स्टार, रहस्य तारा, का रंग रेड से वाइट हो चुका था। परिधि अपने दिल पर हाथ रखते हुए अपने आप से मुंह बनाते हुए बोली, इस धरती पर कैसे कैसे विचित्र प्राणी रहते हैं। हूँ, बोलते हुए वो अपने बेड पर जाकर लेट गई और थोड़ी ही देर में वो नींद के आगोश में चली गई। वहीं रियांश की नींद उड़ी हुई थी। वो बार बार करवटें बदल रहा था। उसे बस परिधि को की हुई किसी याद आ रही थी, जिसे वो चाहकर भी भुला नहीं पा रहा था। उसके साथ हो क्या रहा था उसे खुद कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो ऐसे ही परिधि के बारे में सोच रहा था कि उसके मोबाइल फोन की रिंग बजने लगी।
रियांश ने जब घड़ी में टाइम देखा तो रात के एक बज रहे थे। उसके दिमाग में सिर्फ एक ही सवाल आया, इस वक्त किसका कॉल हो सकता है? रियांश ने बेड के साइड टेबल पर से अपना फ़ोन लिया और जैसे ही उसकी नज़र मोबाइल स्क्रीन पर शो हो रहे नाम पर पड़ी तो उसका हाथ अपने फ़ोन पर टाइट हो गया और उसकी आंखों में चीड़ और गुस्सा नजर आ रहा था। Chapter ten who is Pari's mother. Riyansh ने बेड के साइड टेबल पर से अपना फ़ोन लिया और जैसे ही उसकी नज़र मोबाइल स्क्रीन पर शो हो रहे नाम पर पड़ी तो उसका हाथ अपने फ़ोन पर टाइट हो गया और उसकी आंखों में चीड़ और गुस्सा नजर आने लगा था। रियांश ने अपने आप को शांत किया और बेमन से ही सही लेकिन कॉल रिसीव करते हुए बोला, आप अभी तक सोए क्यों नहीं है दादाजी? इस उम्र में इतनी रात तक जागना आपकी हेल्थ के लिए ठीक नहीं है। दादाजी रियांश की बात सुनकर गुस्से से चिढ़ते हुए बोले, इस उम्र से क्या मतलब है तेरा? तू मुझे बुढ़ा बोल रहा है नालायक। तो उस मैंने कुछ गलत कहाँ बोला, आपकी उम्र हो चुकी है और इस उम्र में इतना उछल कूद करना या आधी रात तक जागना आपकी हेल्थ के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। सो प्लीज़ आगे से आप इन सब बातों का ख्याल रखिएगा। लेकिन फिलहाल आप मुझे ये तो बताइए कि आपने मुझे इतनी देर रात को कॉल क्यों किया? वैसे तो रियांश को कहीं ना कहीं अंदाजा हो गया था कि दादाजी ने उसे कॉल क्यों किया होगा, लेकिन वो फिर भी दादाजी से पूछ लेता है, जिस पर दादाजी जवाब देते हुए बोले, तुम तो ऐसे पूछ रहे हो जैसे कि तुम्हें कुछ पता ही ना हो कि मैंने तुम्हें कॉल क्यों किया है। आप अच्छे से जानते हो दादाजी की मेरा जवाब क्या है, फिर भी आपने एक ही बात की रट क्यों लगा रखी है? रियांश ने इस बार थोड़ा चिढ़ते हुए कहा, जो उसकी आवाज़ में दादाजी को साफ साफ समझ आ रहा था। तुम्हें इतनी सी बात समझ में क्यों नहीं आती रियांश कि बात सिर्फ तुम्हारी नहीं है बल्कि परी की भी है, उसकी खुशियों की है। तो क्या तुम एक बाप होकर अपनी बच्ची की खुशी के लिए इतना सा नहीं कर सकते? मैं अपनी बच्ची के लिए कुछ भी कर सकता हूँ, यहाँ तक कि अपनी जान तक दे सकता हूँ, लेकिन आप जो मुझसे करने को कह रहे हैं वो मैं नहीं कर सकता। इतना बोलकर बिना दादाजी की और कोई बात सुने रियांश ने कॉल कट कर दिया और गुस्से में आकर अपने फ़ोन को सामने की वॉल पर दे मारा, जिससे फ़ोन का तो कचुम्बर ही बन गया और रियांश को दादाजी की कही हुई बातें याद आने लगी। फ्लैशबैक। जब रियांश हॉस्पिटल में था तब उसे किसी और का नहीं बल्कि दादाजी का ही कॉल आया था। एक्चुअली दादाजी को ये न्यूज मिल चुकी थी कि परी का एक्सीडेंट हो गया है और उसी के बारे में पूछने के लिए दादाजी ने रियांश को कॉल किया था। उसमें कुछ भी छुपने वाली बात नहीं थी, किसी लिए रियांश ने भी सारी बातें दादाजी को बता दी। दादाजी ने पूरी बात सुनने के बाद रियांश को स्ट्रिक्टली ऑर्डर दिया था कि उस लड़की परिधि को कुछ नहीं होना चाहिए और रियांश ने भी अपने दादाजी को भरोसा दिलाया था कि वो परिधि को कुछ नहीं होने देगा। दादाजी को रियांश से कुछ जरूरी बात करनी थी, इसीलिए वो रियांश को कपूर मेंशन में जल्दी आने को बोलते हैं।
रियांश जब अपने मेंशन पहुंचता है तब उसे दादाजी हॉल में ही बैठे हुए उसी के आने का वेट कर रहे थे। दादाजी जैसे ही रियांश को घर में एंटर करते हुए देखते हैं तो अपनी जगह से उठ जाते हैं और दोनों ही रियांश की स्टडी रूम में चले जाते हैं। रियांश का स्टडी रूम हो या उसका बेडरूम, यहाँ तक कि घर के सारे कमरे तक साउंड प्रूफ थे। रियांश और दादाजी एक दूसरे के आमने सामने काउच पर बैठ जाते हैं। बताइए दादाजी, आपको मुझसे क्या जरूरी बात करनी थी? रियांश ने पानी का ग्लास दादाजी को देते हुए कहा और अपने लिए भी पानी का ग्लास लेकर सोफे पर वापस बैठ गया। दादाजी ने पानी पिया और ग्लास को वापस कॉफ़ी टेबल पर रखते हुए बोले, मुझे तुमसे तुम्हारी शादी के बारे में बात करनी है। तुम अब जल्द ही 28 साल के होने वाले हो और तुम्हें तो पता है ना कि तुम्हारे 28 साल पूरे होने से पहले अगर तुम्हारी शादी नहीं हुई तो क्या हो सकता है। तुम्हें वो नहीं मिलेगा जिसका तुमने बरसों से इंतजार किया है। दादाजी ने रियांश को कुछ याद दिलाते हुए कहा, जिस पर रियांश अपनी जगह से उठा और थोड़े गुस्से से बोला, नहीं चाहिए मुझे वो, और ना ही मैं कभी शादी करूंगा। मेरे पास मेरी बच्ची है जिसमें मेरी जान बसती है, और अब उसके अलावा मुझे और कुछ नहीं चाहिए। दादाजी भी अब गुस्से में आ जाते हैं और वो भी उसी टोन में रियांश से बोले, वो बच्ची जिसकी माँ का कोई अता पता ठिकाना नहीं है, जिसके बारे में तुम आज तक पता नहीं लगा पाए कि वो कौन लड़की थी जिसके साथ तुमने रात बिताई थी, और जो चार साल पहले तुम्हारे मेंशन के बाहर दो दिन की परी को छोड़कर चला गया था, सिर्फ एक लेटर छोड़कर जिसमें सिर्फ यही लिखा था कि ये बच्ची तुम्हारी है और अब से तुम्हारी जिम्मेदारी भी। तुमने उसके बाद तुमने ना जाने कितनी बार दुनिया के बेस्ट से बेस्ट फोरेंसिक लैब में तुम दोनों का डीएनए टेस्ट करवाया, लेकिन नतीजा एक ही निकलता था और वो था पॉजिटिव। और फिर जैसे जैसे परी बड़ी होती गई उसमें कहीं ना कहीं तुम्हारी थोड़ी बहुत झलक नजर आने कहीं थी, यहाँ तक कि वो काफ़ी हद तक तुम्हारी तरह दिखती है। लेकिन इन सब से भी अजीब बात तो ये है कि तुम्हें ये तक नहीं पता कि तुमने कभी किसी लड़की के साथ रात गुजारी भी थी या नहीं, क्योंकि तुम्हारा तो यही कहना था कि तुम्हें ऐसा कुछ भी याद नहीं है जहां तुम कभी किसी लड़की के साथ एक सेकंड के लिए भी रुके हो, तो उसके साथ रात गुजारने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। रियांश चुपचाप उनकी बातें सुन रहा था, क्योंकि उन्होंने जो कुछ भी अभी अभी कहा वो सब सच ही तो था। उसे इन चार सालों में आज तक पता नहीं चला कि उसकी बच्ची की माँ कौन है, उसकी बेटी इस दुनिया में आई कैसे, किसने उसको जन्म दिया, कौन थी वो लड़की जिसने उसे सिर्फ 23 साल में ही एक बच्ची का बाप बना दिया था।
रियांश को इस बात में कोई डाउट नहीं था कि परी उसकी बेटी नहीं है, क्योंकि डीएनए टेस्ट से लेकर परी के नेचर और यहाँ तक कि उसके फीचर्स तक उससे मेल खाते थे। और अगर परी उसकी बेटी ना भी होती तो भी अब रियांश को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि परी अब उसकी जिंदगी का बहुत अहम हिस्सा बन चुकी थी, जिसे वो चाहकर भी अपने आप से अलग नहीं कर सकता था। लेकिन उसे आज तक ये बात समझ नहीं आई कि ये हो कैसे सकता है। Dot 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 question mark. अगर उसने शराब या ड्रग्स के नशे में भी किसी लड़की के साथ कुछ किया होता तो उसे उनमें से कुछ तो याद होता, या कोई धुंधली सी यादें कुछ भी, लेकिन उसे कभी ऐसा कुछ भी ना तो फील हुआ और ना ही कुछ याद आया। और वो पिछले चार साल से परी की माँ को ढूंढने की कोशिश कर रहा है, लेकिन आज तक उसके हाथ कुछ नहीं लगा। और ये बात भी रियांश के लिए काफ़ी सरप्राइजिंग थी कि वो जो दुनिया के टॉप फाइव बिजनेसमैन की लिस्ट में आता है, जिसके नेटवर्क अंडरवर्ल्ड तक है, वो एक लड़की को आज तक ढूंढ नहीं पाया। ऐसा लग रहा था मानो वो लड़की इस दुनिया में एग्जिस्ट ही ना करती हो। दादाजी फिर शांति से रियांश को समझाते हुए बोले, ठीक है, अगर तुम्हें वो नहीं चाहिए तो कोई बात नहीं, लेकिन कम से कम तुम परी के लिए तो इस बारे में सोच सकते हो ना। वो अभी भी एक चार साल की बच्ची है, उसे भी तो माँ की कमी महसूस होती होगी, ऊपर से वो बोल भी नहीं सकती। शायद इसीलिए वो तुम्हें कभी अपनी बात भी ना समझा पाए कि उसे भी एक माँ के प्यार की ज़रूरत है। तो सोचना इस बारे में। और वैसे भी टीना तो तुमसे शादी करने के लिए पहले से ही राजी है और परी की माँ बनने के लिए भी, बस तुम्हारे हाँ कहने की देरी है। टीना दादाजी के पुराने दोस्त की पोती है, जो रियांश पर पूरे तरीके से लट्टू है, लेकिन रियांश को उसमें रत्ती भर का भी इंटरेस्ट नहीं है। पर दादाजी चाहते हैं कि रियांश शादी कर ले, उन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था कि रियांश किससे शादी करता है। उन्हें अपने पोते पर पूरा भरोसा था कि वो कभी किसी गलत लड़की से शादी नहीं करेगा। उन्हें सिर्फ एक ऐसी लड़की चाहिए अपने पोते रियांश के लिए जो उसे, उसकी बेटी को और उसके घर को अच्छे से संभाल सके। क्लोजिंग पैरेंथेसिस। दादाजी की बात सुनकर रियांश जो कब से चुपचाप दादाजी की बातें सुन रहा था, अब उसे गुस्सा आने लगता है, क्योंकि उसे टीना जैसी लड़कियों में कोई इंटरेस्ट नहीं था, जो दूसरों के सामने कुछ और असल में कुछ और होती है। रियांश चिढ़ते हुए झल्ला कर बोला, दादाजी प्लीज़। दादाजी उसकी इरिटेशन को समझते हुए बोले, अच्छा ठीक है, तुझे टीना से शादी नहीं करनी तो कोई बात नहीं, लेकिन तू अपनी पसंद की लड़की से तो शादी कर सकता है ना, जो तेरी पत्नी से ज्यादा परी की माँ बन सके, उसे माँ प्यार दे सके और जिसके साथ परी खुश रह सके। रियांश अब दादाजी से इस टॉपिक पर और कोई बहस नहीं करना चाहता था, इसीलिए वो टॉपिक को चेंज कर देता है और उनसे बिजनेस से रिलेटेड बातें करने लग जाता है।
थोड़ी देर बिजनेस की बातें करने के बाद दादाजी कपूर विला के लिए निकल जाते हैं। प्रेजेंट टाइम, रियांश अपने बेड पर लेटे हुए यही सब सोच रहा था। अब वो परिधि के बारे में ना सोचकर उसके दिमाग में बस यही सवाल चाह रहा था, जिसका जवाब वो पिछले चार साल से ढूंढ रहा है कि परी की माँ कौन है। रियांश यही सब सोचते सोचते सो जाता है।